नमस्कार दोस्तों, Vineet Pandey इस वक्त मनाली से। थोड़ी सी धूप निकली आज तो कोशिश की कि छत पे आके आपसे बातचीत की जाए। आया था वैकेशन के लिए, लेकिन एक नहीं दो दो नोटिफिकेशन आ गए net jrf के। हिस्टोरिकल है, ऐतिहासिक है। और जैसा कि आप जानते हैं, कल परसों लगातार नोटिफिकेशंस आ रही थी, बहुत कॉल मैसेजेस बजने शुरू हुए और कहीं ना कहीं मेरी जो वैकेशन ट्रिप है वो हैम्पर हुई है। शाम को और सुबह मैं खुद एक नंबर से रिप्लाई कर रहा हूँ, आपने देखा होगा double eight one zero two eight nine six three seven, ये नंबर मेरे हाथ में होता है। सुबह और शाम से मैं रिप्लाई कर रहा हूँ, अर्ली मॉर्निंग उठ के रिप्लाई कर रहा हूँ। तो आज कुछ सवालों के जवाब देने हैं। आप से बहुत सारे बच्चों के ना कुछ सवाल आ रहे हैं। एग्जाम तीन महीने में होगा मार्च में, फिर तीन महीने में होगा जून में। तो ये खुशी की बात तो है, लेकिन एक बात आओ, तैयारी कैसे करोगे? कुछ यूट्यूबर्स का मैंने देखा था, पूरा तो नहीं देखा, कुछ बच्चों ने मुझे भेजा कि सर ये ऐसे बोल रहे हैं। एक ने कहा कि कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा। एक ने कहा कि कोरोना है, डेट्स आगे पीछे हो सकती हैं। मेरी यहाँ पे थोड़ी सी अपनी अप्रोच है, आप इसे एक स्टूडेंट्स का एक ग्रुप है, तबका है जो मुझे फॉलो करता है। देखो, कोविड की इंफॉर्मेशंस बहुत सारी हैं, न्यूज़ बहुत सारी है, लेकिन जो मेरा अपना अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि इंडिया में कोई कोविड का सीन नहीं होने वाला। मेरा अपना अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी और वैक्सीन की वजह से हमने वैक्सीन भी ली हैं, इम्यूनिटी ऑलरेडी हमारी स्ट्रांग है। इंडिया वो देश है जहाँ पे हल्दी, धनिया, पुदीना, अदरक, ये सब हमारे किचन में होते हैं। आधा आयुर्वेद हमारा किचन है, है ना। तो मुझे लगता है हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग है, यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो और दूसरी चीज़, जब UGC अनाउंस करती है तो UGC को क्लियरेंस लेने होते हैं। तो अगर वो क्लियर कर रहे हैं कि मार्च में एग्जाम है, फिर जून में एग्जाम है, तो इतना मतलब उनको भी पता है कि कोविड इस सीरियस लेवल पे नहीं जाएगा। अब सबसे बड़ी चीज़, बच्चे खुश हैं, दो दो एग्जाम है। दो एग्जाम होना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह कि क्या तुम वो दोनों एग्जाम में से किसी एक में भी पास हो जाओगे? पढ़ना तो पड़ेगा ना, एग्जाम तो दोगे ना, एग्जाम तो अटेम्प्ट करोगे। ये सच है, syllabus बहुत बड़े हैं। आप दसवीं के स्टूडेंट नहीं हो, बारहवीं के स्टूडेंट नहीं हो, higher studies, higher education, post graduation के ऊपर का syllabus जो किसी को पता नहीं होता, मल्टीपल यूनिवर्सिटीज के syllabus को जोड़ के, लेटेस्ट रिसर्च को जोड़ के आपका नेट का पेपर बनता है। जब आपके पेरेंट्स कहते हैं ना तेरे से नेट नहीं निकल रहा, उनको मेरा ये वीडियो दिखाना। नेट का syllabus बच्चों का खेल नहीं है, बहुत बड़ी चीज है। और ऐसा भी नहीं है कि सारी बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं, सारे टॉपिक्स अवेलेबल हैं। और जो syllabus UGC लिख के देती है वो syllabus सिर्फ एक समझदार को इशारा काफी है, वो वाला syllabus होता है।
वो एग्जैक्टली नहीं बताते क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर UGC syllabus में मुझे बोलेगी कि मनाली चले जाना, तो UGC कभी नहीं बताएगी कि वहाँ पे ओल्ड मनाली कहाँ है, कैफे कौन सा है, हिडिमा टेम्पल कौन सा है, कितने डिस्टेंस पे सैथन विलेज होगा। यानी कि वो सिर्फ सरफेस लेवल syllabus देते हैं, इन डेप्थ नहीं बताते। तो आप जितने भी स्टूडेंट्स कोशिश कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, आपका एग्जाम बहुत बड़ा और टफ एग्जाम है। अब सवाल आता है कि सर करें क्या? कल से मैसेजेस आ रहे हैं। पहली बात, क्रैश कोर्सेज के नाम पे कहीं भी एडमिशंस वेडमिशंस मत लेना, क्योंकि देखो क्रैश कोर्स होते हैं 25-30 दिन के लिए, जहां पे एकदम इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड पॉइंट्स करते हैं। हम भी पढ़ाते थे क्रैश कोर्स, तो क्रैश कोर्स 25-30 दिन के लिए होता है, जो उसका एक अपना पैटर्न है। यहाँ पे 50 दिन है आपके पास। अगर 1 जनवरी से लेकर के हम 25 फरवरी को भी काउंट करें तो आपके पास 50 दिन है, कम से कम 30 और 20 50, 5 55, तो 50 मानो। 50 दिन में syllabus को कवर किया जा सकता है, खास करके अगर आपका टीचर आपको लगातार मॉनिटर करे। तो ये बात पॉइंट टू बी नोटेड, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जहां भी पढ़ रहे हो, जिसके पास भी पढ़ रहे हो, उसको बोलना कि सर क्रैश कोर्स नहीं, पूरे 50 डेज आप हमें रेगुलर लाइव क्लासेस के थ्रू पढ़ाओगे, हमें आपकी लाइव प्रेजेंस जरूरी है। होता क्या है, ऐप बना देते हैं लोग, ऐप में 400-500 चीजें डाल देंगे, उसके बाद आप जानो आपका काम जाने, आपने पैसा दे दिया, कौन सा पहले पढ़ना है, कौन सा बाद में पढ़ना है, कहाँ पे ज़्यादा जरूरत है, इस बार के पेपर में कौन सा लेक्चर ज़्यादा जरूरी है। इम्प्रोवाइजेशन नाम की चीज़ सुनी होगी आपने, आपने देखा होगा स्कूल्स में टीचर्स होते हैं, हमारे कॉलेज में टीचर्स हैं, वो बताते हैं कि देखो इस बार इस क्वेश्चन के आने के ज़्यादा चांस है। तो जहां भी पढ़ोगे बोलना फुल कोर्स करना है। ऑनलाइन में लेक्चर्स वगैरह सबके पास पहले से होते हैं, हमारे अपने पास बहुत सारे हैं। मैं चाहूँ तो syllabus एक दिन में ख़त्म कर सकता हूँ, क्योंकि हर वो चीज़ जीरो से लास्ट तक, 100 तक, हर वो चीज़ जो आती है वो हमारे पास ऑलरेडी है, हाई क्वालिटी स्टैंडर्ड है, सब कुछ है। तो चाहे तो हम आज पैसा ले सबको सब कुछ दे दें, लेकिन ये लक्ष्य नहीं है। आप पैसा भी दे दोगे, एक साथ सब कुछ ले भी लोगे, लेकिन पढ़ोगे कैसे, कहाँ से स्टार्ट करोगे? इसलिए हमने इस बार क्या डिसाइड किया, हमने हमारे लिए डिसाइड किया, मैं अपने लाइव सेशंस 3 गुना बढ़ाऊंगा, 3 गुना। मेंटरशिप पे काम करूंगा। जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उनको लगातार मेंटर करना है कि देखो ये पढ़ना है, ये पेपर है, यहाँ से आएगा, इसको समझो। तो आप भी जिस सब्जेक्ट के स्टूडेंट हो लाइव क्लासेस में जाओ। दूसरी चीज, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर हम मार्च वाला भी दे देते हैं, हम जून वाला भी दे देते हैं। मार्च को टारगेट करो, जून को टारगेट मत करो, खास करके जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं। पहले अटेम्प्ट को ही सीरियसली लो, दूसरा ऑप्शन मत रखो।
दूसरा ऑप्शन लेके चलने का मतलब है कि आप पहले अटेम्प्ट में कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज करने वाले हो। आप पहले को ही अंतिम मानो, यानी कि मार्च का जो एग्जाम है उसी को अंतिम मानो, उसी को पढ़ो, अपने स्टडी आवर्स बढ़ा दो। जहां भी पढ़ रहे हो उन टीचर को बोलो हमें लाइव क्लासेस चाहिए, रेगुलर लाइव क्लासेस हो जाएंगी। इंटरनेट सबके पास है, यूट्यूब सबके पास है, I am sure teachers को पढ़ाना आता होगा, तो कैमरे पे बैठ के पढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर किसी टीचर को देख के पढ़ाने की आदत ना हो तो। तो लाइव पे जाओ और अपने स्टडी टाइम बढ़ाओ। दूसरी चीज, जो फ्रेशर्स हैं आपके लिए सिंपल सा मैसेज, अगर आपका पहला नेट एग्जाम है, टारगेट जून को करो, लेकिन पूरी कोशिश करके मार्च का एग्जाम दो, क्योंकि अगर नहीं भी हुआ तो आपका जून एग्जाम है उससे पहले आपकी एक प्रैक्टिस हो जाएगी। तो जो फ्रेशर्स हैं, जो पहली बार एग्जाम देंगे, आपके दिमाग में टारगेट जून का होगा, लेकिन कोशिश आपको मार्च की करनी है। मेरा टारगेट अपना ये है कि मैं ऑनलाइन क्लासेस को पहले मार्च के हिसाब से पूरा syllabus कवर करवाऊंगा, और वो स्टूडेंट जो जनवरी में हमारे साथ जुड़ेंगे अभी, उनको उसी फीस में, जी हाँ दोस्तों, उसी फीस में जून अटेम्प्ट तक भी पढ़ाऊंगा, यानी कि दोनों एग्जाम की प्रिपरेशन करवाऊंगा। ये एक ऐसा समय है जहां पे बहुत समय के बाद, लगभग ढाई तीन साल के कोविड पीरियड के बाद बच्चों के लिए एक गोल्डन चांस आया है। कल हमारे ऑफिस की मीटिंग हुई थी जिसमें हमारे जो सीनियर्स हैं और बाकी लोगों का एक प्रपोजल था कि हम मार्च तक का एडमिशन अलग लेंगे, अलग फीस लेंगे, फिर मार्च से जून का अलग फीस लेंगे। वहां पे मैंने सर से एक बात कही थी कि सर, हम सिर्फ टीचिंग के लिए नहीं जाने जाते हैं, बच्चों के अंदर थोड़ा सा हमारे लिए प्यार और इमेज भी है, वो हम एक आइडियल टीचर की तरह देखते हैं। हम डबल फीस नहीं करेंगे, हम सिंगल फीस रखेंगे। जनवरी में जो बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं हम उनको जून तक पढ़ाएंगे, syllabus मार्च में भी पूरा होगा और जून में भी उसी syllabus को पूरा रिवाइज करवाएंगे। जो कमी रह गई होगी वो जून तक ऐड हो जाएगी। यानी कि आपके लिए मेरा प्रयास ये है कि ये नया साल, ये फर्स्ट जनवरी आपके लिए हर हाल में सक्सेस लेके आए, हर हाल में आपका जेआरएफ हो। जो स्टूडेंट्स दूसरे सब्जेक्ट के हैं, अपने टीचर्स को भी यही बोलो, क्रैश कोर्स के चक्कर में मत पड़ना। क्रैश कोर्स का एक बहुत बड़ा फायदा टीचर्स को भी होता है, वो आपको सेलेक्टेड चीजें बोल के जहां भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो नहीं देंगे और बोलेंगे क्रैश कोर्स है। हर कोई क्रैश कोर्स के साथ ऑनेस्ट नहीं होता। क्रैश कोर्स में जाने से पहले, फुल कोर्स में जाने से पहले टीचर को चेक कर लो कि क्या वो टीचर इस तरह के प्रेशर में आपको पढ़ा सकता है या नहीं। फोन पे बात करो, मैसेज में बात करो, बोलो लाइव क्लास चाहिए, लाइव क्लास। लाइव क्लास में दोस्तों एडिटिंग नहीं होती, कट नहीं होते, आप सवाल पूछ सकते हो। इसलिए आपके लिए मैसेज मुझे बहुत जरूरी था। छह महीने हैं, दो एग्जाम है, लेकिन अगर आपने गलती कर दी तो ध्यान रखना टीचर्स को कोई फर्क नहीं पड़ता, नए बैच आ जाएंगे, नए बच्चे आ जाएंगे, आपकी गलती आप ही जिम्मेदार होगे। भारतीय शिक्षा व्यवस्था की सबसे बड़ी कमी ये है कि स्टूडेंट जो है वो बेचारा रगड़ रगड़ के, घिस घिस के पढ़ता भी है, फीस भी देता है, चाहे कहीं से भी ला के दे, और फेल होने की जिम्मेदारी उसी पर डाल दी जाती है। इसलिए गलती से भी गलत टीचर मत चूज करो, तैयारी करो, मेहनत करो और अपने अपने सब्जेक्ट्स के टीचर्स को बोलो कि जैसे विनीत सर ने बोला है कि एक ही फीस में जनवरी टू जून दोनों एग्जाम्स की तैयारी होगी और दोनों बार syllabus पूरा होगा। हमें आप भी वैसे ही पढ़ाइए। ये एक मेरी पहल है, मेरे साथी यूट्यूबर टीचर्स भी मुझे लगता है इस पर जरूर काम करेंगे। और दोस्तों, ऐप स्टडीज़ के चक्कर में मत पड़ना, ऐप में अपडेट्स नहीं होती। अगर आप अपडेट नहीं कर सकते अपने लेक्चर्स, इसका मतलब आप एक ऐसी जगह पढ़ रहे हो जहां पे उन्हें पता ही नहीं है पढ़ाना क्या है। एग्जाम्स हर बार बदलते हैं, पैटर्न्स हर बार बदलते हैं, टॉपिक्स हर बार बदलते हैं। तो अगर आपके पास लेटेस्ट लेक्चर्स, अपडेटेड लेक्चर्स या इस तरह की चीज़ें नहीं हैं तो आप अपना समय ख़राब करोगे, टीचर्स को फ़र्क नहीं पड़ता, एग्ज़ाम खत्म होते ही दूसरा बैच आ जाएगा। आपके लिए, आपकी तरफ से बात करने के लिए मैं यहाँ पे आया था। अगर ये बात समझ में आई हो, दिल पे आई हो, तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना। और हाँ, इसका इंग्लिश वर्जन मेरे साउथ इंडियन स्टूडेंट्स के लिए बहुत जल्दी अवेलेबल होगा। और जो english literature के स्टूडेंट्स हैं, आपके लिए डायरेक्ट मैसेज है, WhatsApp me on double eight one zero two eight nine six three seven, क्योंकि कल फर्स्ट जनवरी बैच स्टार्ट होने वाला है। Thank you so much, जय हिंद।